ये एक ऐसा टॉपिक है जिस पे मैं बहुत टाइम से वीडियो बनाना चाहता था। कई लोगों की मेरे पास रिक्वेस्ट आती है इस टॉपिक के लिए कि आप इस पर वीडियो बनाइए, और इंटरनेट पे आजकल एक डिबेट भी चल रही है दोनों में से कौन ज़्यादा बेटर है। <laughs> नहीं, दो लोगों के बीच की बात नहीं कर रहा, दो नमक, एक ये white free flow iodised refined table salt और दूसरा sendha namak. पर हाँ, वीडियो देखने से पहले ही ईमानदारी से आपने कमेंट करके बताना है कि आप इन दोनों में से कौन सा नमक यूज कर रहे हो। अब आयुर्वेद में सेंधव लवण यानी sendha namak, विड लवण, समुद्र लवण, कृष्ण लवण जैसे छह नमक के बारे में बताया गया है, पर ज्यादातर लोगों के घरों में यूज होता है ये शुद्ध free flow iodised white table salt. शुद्ध पता नहीं, पर यह क्यों चलन में आया? देखो, सालों पहले से नॉर्मल sea salt को समुद्र से बनाना इजी था और बहुत ज्यादा सस्ता भी था, लेकिन ये उतना सुंदर या प्रेजेंटेबल नहीं था। तब इसको ब्लीच किया गया ताकि सफेद और शुद्ध दिख सके। फिर एंटी केकिंग एजेंट्स डाले गए ताकि ये फ्री फ्लो हो सके, जुड़े नहीं या डली या केक्स नहीं बने इसके। और ऐसे ही इसको और प्रेजेंटेबल बनाने में पांच से छह केमिकल्स यूज होते हैं जो नमक को रिफाइंड नमक बनाते हैं, जिससे उसमें जो थोड़े बहुत मिनरल्स होते हैं, वैसे तो होते ही नहीं, पर जो होते हैं वो भी उसमें नहीं रहते। पर हाँ, इसमें एक चीज है जो कई दूसरे सॉल्ट्स में नहीं है, वो है आर्टिफिशियली ऐड किया हुआ आयोडीन, ताकि हम आयोडीन की डेफिशिएंसी से होने वाली जो दिक्कत है उससे बच सके। पर अब क्वेश्चन ये है कि क्या आयोडीन की डेफिशिएंसी है हमें? शायद नहीं। आयोडीन कितना चाहिए होता है डेली बेसिस पर? सिर्फ 150 माइक्रोग्राम, जिसकी डेफिशिएंसी से एक प्रॉब्लम होती थी जिसको घेंगा या गॉइटर कहा जाता था। और बहुत सालों पहले जब मैं बहुत ज़्यादा छोटा था तब टीवी पर एक ऐड भी आती थी कि घेंगा गले में कुछ ऐसा स्वेलिंग जैसा हो जाता था कि उससे अगर बचना है तो आपको आयोडीन यूज करना चाहिए, जो कि आपको आयोडीन नमक में मिलता है। और आपके पेरेंट्स ने भी ये कभी ना कभी ये ऐड या इस तरह का कोई पेशेंट जरूर देखा होगा। पर अपने पेरेंट्स से पूछना कि क्या उस टाइम पर आयोडीन की डेफिशिएंसी से जो घेंगा होता था, अगर 50, 100, हजार, 2000, लाख, 2 लाख या 5 लाख लोग भी अब उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी में देखे हों तो उनमें से कितने लोगों को उन्होंने ये घेंगा या गॉइटर होता हुआ देखा है। पर आज एक्सेसिव डोज ऑफ आयोडीन से काफी सारी हेल्थ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं जो कि हो भी रही हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये कहना है अमेरिकन थायराइड एसोसिएशन का। जैसे थायराइड ग्लैंड के डिसफंक्शन के कारण हाइपरथायराइडिज्म बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है, और अगर आप अपने पास लाख, 2 लाख, 5 लाख लोग नहीं, सिर्फ 50 लोगों को देखो तो उनमें से कितने लोग आपको इस थायराइड से परेशान मिल जाएंगे। और फीमेल्स में ये थायराइड बहुत तेजी से बढ़ रहा है इस एक्सेसिव salt इंटेक की वजह से। मेल्स में इनफर्टिलिटी बहुत ज्यादा बढ़ रही है। बीपी का मेन कारण भी ये नमक ही होता है जो कि हम बहुत ज्यादा खा रहे हैं।
सुना है इस वीडियो में मैंने क्या कहा था? और देखो, सीधी सी बात है भैया, ज्यादा namak खाओगे तो उम्र से पहले बाल झड़ेंगे, हार्ट डिजीज होगी, बीपी बढ़ेगा, इनफर्टिलिटी, पेट साफ नहीं होगा, हार्ट की बहुत सारी दिक्कतें, और शरीर को गलाने का काम भी ये namak ही करता है। ज्यादा namak हर मामले में खराब है, चाहे वो कोई भी हो, पर स्पेशली ये सफेद namak जो कि समंदर से हमें मिलता है। और क्या आपको पता है इस sea salt में कई बार माइक्रोप्लास्टिक्स भी होते हैं, जो पोल्यूटेंट्स होते हैं, जो कभी-कभी 90% तक भी इस namak में पाए जाते हैं, जो नेकेड आइज से विजिबल नहीं होते। और कई बार ये कई अच्छी कंपनीज के सॉल्ट्स में भी पाए गए हैं, टेस्ट में ऐसा देखा गया। हाँ, अब आप जरूर कहोगे कि ये जितने सारे हेल्थ चैलेंजेस बता दिए, इन सब के लिए क्या अकेला namak जिम्मेदार है? नहीं, बहुत सारे कल्प्रेट हैं, पर उसमें से एक ये namak भी है। हमारे गले में जो थायराइड ग्लैंड जो हार्मोन बनाता है, वो बनाने के लिए उसको आयोडीन की जरूरत होती है, ये मैं मानता हूं। प्रेग्नेंट लेडीज में ये रिक्वायरमेंट और थोड़ी ज्यादा बढ़ जाती है, जिस वजह से आयोडीन उनके लिए बहुत ज्यादा एसेंशियल मिनरल बन जाता है। अब हाँ, आयोडीन की हमें जरूरत है, पर बहुत कम, जो कि फल, सब्जियां या डेयरी से हमें मिल जाता है, जिसका मेन सोर्स है yogurt, potatoes, milk, bananas, cheese, beans, berries और बहुत सारे फ्रूट्स। और नॉन वेजिटेरियंस को तो ये बहुत अच्छी क्वांटिटी में मिल जाता है, एग्स, सी फूड, मीट और लगभग हर एक एनिमल प्रोडक्ट से। पर उस आयोडीन के चक्कर में हमने उसकी ओवरडोज कर ली है, जिससे ये आयोडीन और सोडियम हमें नुकसान कर रहा है और कई और मिनरल्स भी नहीं मिल रहे इस White salt के चक्कर में। तो फिर क्या हमें आयोडीन के लिए namak खाना चाहिए? थोड़ी देर में जानते हैं, पर उससे पहले जानते हैं इस pink salt, सेंधव लवण या rock salt के बारे में। sendha namak, जिसे pink salt या rock salt भी कहते हैं, क्योंकि ये रॉक्स से, चट्टानों से हमें मिलता है। इसमें बहुत सारे मिनरल्स भी प्रेजेंट होते हैं जो ह्यूमन हेल्थ के लिए एसेंशियल मिनरल्स हैं, जैसे potassium, magnesium, iron, zinc, phosphorus. ये सबसे ज्यादा इसी sendha namak में होते हैं, बाकी सभी सॉल्ट्स के कंपैरिजन में जिनमें ये होता ही नहीं। यानी इस लिहाज से जो pink salt है White salt से बेहतर है, क्योंकि इसमें 80 प्लस ट्रेस मिनरल्स होते हैं। ये जो pink salt है ये कंप्लीटली नेचुरल है, इसका फॉर्मेशन बिना पोल्यूटेड एनवायरनमेंट के हुआ हजारों साल पहले, जो कि नेचुरल माउंटेन फॉर्मेशन के कारण बना, रॉक्स से। ये namak सबसे अच्छा हिंदुस्तान में जो सिंध प्रांत है, मतलब अब पाकिस्तान में है, उस जगह पर केवड़ा की खाने हैं, वहां पर यह namak होता है। अब यह namak सिंध में होता है, इसलिए इसका नाम भी sendha namak रखा गया। अब सभी namak में सोडियम क्लोराइड होता है, सभी में, पर इसमें बाकी सभी सॉल्ट्स के कंपैरिजन में सोडियम क्लोराइड कम होता है, थोड़ा ही कम है, पर इसको मेटाबोलाइज करना इजी है। और सबसे बड़ी बात कि sendha namak में कोई केमिकल प्रोसेसिंग नहीं होती जो असल में इसे शुद्ध बनाती है। और व्रत उपवास में sendha namak का ही इस्तेमाल किया जाता है।
दूसरा क्या होता है, व्रत में हम कम खाते हैं, जिस वजह से मिनरल लॉस होता है, पूरे मिनरल्स नहीं हमें मिलते। तो sendha namak लेने से हमें कई मिनरल्स भी साथ में मिल जाते हैं। हाँ, ये बात मैं मानता हूं कि उनकी क्वांटिटी बहुत ज्यादा कम है, लेकिन उनकी प्रवृत्ति और तासीर के कारण और namak में मिले होने के कारण उनकी पोटेंसी बढ़ जाती है कम होने के बावजूद भी। अब बहुत से लोग जो इसको कंडेम करते हैं ना, वो लोग बोलते हैं कि यार इतना महंगा सौ सौ दो दो सौ रुपए का ये बिकता है, इसलिए ये पूरा मार्केटिंग स्ट्रेटजी है। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। ये namak बहुत ही सस्ते में उपलब्ध था, लेकिन अभी कुछ टाइम पहले बॉर्डर पार से आने वाली बहुत सी चीज़ों पर बहुत सारे टैक्सेस और इंपोर्ट ड्यूटीज लगाई गई और शायद namak पर तो 200% के टैक्सेस लगाए गए हैं, जिस वजह से इसका प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ गया। लेकिन उस वजह से एक काम और भी हुआ कि ये namak ईरान और कजाकिस्तान से कई जगह से आने लगा, लेकिन वहां पर इस तरह की खाने नहीं है, वहां पर इतने मिनरल्स नहीं है। और जो कजाकिस्तान से namak आता है उसमें पोटैश यानी बारूद की मात्रा कई बार 25% तक भी होती है, जो कि एक आम आदमी को पता नहीं चलता। तो इसलिए जहां से भी आपको सस्ता मिल रहा है, जो कि आ तो नहीं रहा पीछे से, तो इसका मतलब समझ जाइए कि वो sendha namak नहीं है, वो कजाकिस्तान या ईरान से आने वाला namak है। तो अगर आप किसी अच्छी कंपनी का namak खरीदेंगे तो ऑब्वियसली वहां पर आपको, क्योंकि वो इंपोर्ट होता है प्रॉपरली, इस तरह से नहीं मिलता, तो वहां पर उसकी कीमत ज्यादा इसलिए नहीं है कि उसकी मार्केटिंग की जा रही है, इसलिए है कि वो टैक्सेस बहुत ज्यादा बढ़ जाने के कारण वो अब हमें महंगा मिल रहा है। और इसके मेडिसिनल benefits जान करके तो आप हैरान रह जाएंगे। पर उससे पहले आपको बताता हूं कि लोग तो इसको यूं ही स्टोन फॉर्म में रखते हैं घर के अंदर। इसके बने बनाए लैंप्स भी मिलते हैं, pink himalayan salt से जो बने होते हैं, अमेजॉन और बहुत जगह ऑफलाइन भी आपको मिल जाएंगे, क्योंकि ये मॉइस्चर प्रॉब्लम्स को नहीं होने देता, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स नहीं होने देता। लेकिन ये sendha namak क्यों हमें लेना चाहिए या इसके क्या benefits हैं, आपको वो बताता हूं। किसी ने भी कुछ टाइम पहले मुझे एक वीडियो सेंड किया, वो इंसान namak के बारे में बात कर रहा था और sendha namak को बेकार कह रहा था और white table salt को सबसे बढ़िया namak ऐसा बता रहा था, और हमारे शास्त्रों को भी कंडेम करके कह रहा था कि किसी भी आयुर्वेदिक ग्रंथ में sendha namak के बारे में नहीं कहा गया और ना ही इसको कभी बढ़िया बताया गया है। तो सुनो, the most authentic Ayurvedic literature Charak Samhita में आचार्य चरक ऋषि ने चरक संहिता सूत्र स्थान में एक चैप्टर के बीच में स्पेसिफिकली ये लिखा है इस namak के बारे में। उन्होंने कहा है, रोचनम दीपनम वृश्यम चक्षुषय अविदाही च त्रिदोषाघना समुद्रम सेंधवम लवणोत्तमम। सेंधवम लवणोत्तमम, इसका अर्थ जानते हैं? यानी जितने सभी लवण हैं, लवण यानी namak, उन सब में sendha namak ही उत्तम namak है। लेकिन आज जो मॉडर्न साइंस है ना, या जो लोग कंडेम करते हैं आयुर्वेदा को या इन सभी चीजों को, उनको तासीर का ज्ञान नहीं है। उनको किसी चीज का, उसमें विटामिन है ठीक है, उसमें मिनरल है ठीक है, वो ये काम करती है ठीक है, लेकिन उसकी तासीर, वो गर्म है, ठंडा है, वो तीक्ष्ण है, वो सूक्ष्म है, वो गुरु है, वो स्निग्ध है, ये तासीरें होती हैं बहुत अलग तरह की, जिसको आयुर्वेदिक हमारे स्क्रिप्चर्स ने बहुत सालों पहले समझा था कि किसी चीज को अगर आप फ्रिज में रख दो, ठंडा ठंडा खाओ, लेकिन अगर उसकी तासीर गर्म है तो वो अंदर जाकर के गर्मी करेगी। अगर उसकी तासीर भारी है, यानी गुरु बोला जाता है, तो वो अंदर जाकर भारी हो जाएगी, चाहे वो कितना ही थोड़ा सा खा लो। जिसको आम जनता या ज्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं समझ पाते। तो आचार्य चरक ऋषि कहते हैं, रोचनम दीपनम वृश्यम चक्षुषः अविदाही च त्रिदोषाघना समधरम सेंधवम लवणोत्तमम। रोचनम सबसे पहले, यानी भोजन में रुचि बढ़ाता है ये नमक, खाने का स्वाद बढ़ाता है। दीपनम यानी अग्नि दीपन करता है, जो हमारे पाचन को यानी जठर अग्नि को बढ़ाता है, तभी इसको डाइजेशन के लिए सबसे अच्छा नमक बताया जाता है। दीपनम प्रज्वलित करता है। ये डाइजेस्टिव एलिमेंट्स जैसे स्टमक में वॉर्म्स यानी पेट में होने वाले कीड़े, हार्ट बर्न यानी सीने में जो जलन होता है, ब्लोटिंग, कॉन्स्टिपेशन, पेट दर्द और वॉमिटिंग को भी क्योर करता है। वृष्य, इसका मतलब है ये शुक्र धातु को बढ़ाता है, ये वीर्य को बढ़ाने वाला नमक है। चक्षुषय यानी आंखों की रोशनी के लिए सबसे अच्छे मिनरल्स इसमें मौजूद हैं। अविदाही, दाह का मतलब होता है जलाना, अविदाही यानी बॉडी में जलन पैदा होने से अविदाह, जलन पैदा होने से रोकता है, एसिडिटी की प्रॉब्लम को नहीं होने देता। त्रिदोषाग्ना यानी ये वात पित्त कफ को बैलेंस करता है, और इसी वात पित्त कफ के डिसबैलेंस से हमें बहुत सारी डिजीजेस होती हैं। सेंधवम लवणोत्तमम यानी सभी प्रकार के लवण में sendha namak सबसे उत्तम है। अब सिर्फ एक आयुर्वेदिक लिटरेचर में नहीं बल्कि हर आयुर्वेदिक लिटरेचर में बहुत सारे कोट्स या बहुत सारी इंफॉर्मेशन sendha namak के बारे में मिलती है। लेकिन उसके अलावा आज बहुत सी मॉडर्न रिसर्चेस भी हो रही हैं जिनसे कुछ बेनिफिट्स sendha namak के पता लगाए गए जो आपके साथ शेयर करता हूं। जैसे कि एक जगह पर कहा गया कि it maintains blood pressure and addresses hypertension. Hypertension जो कि एक साइलेंट किलर बन चुका है आज के टाइम में, इसका एक मेजर रीजन है इंडस्ट्रियल और कमर्शियल प्रिपेयर्ड आर्टिफिशियल salt. इसका कंजम्पशन बढ़ता जा रहा है, जिसमें वाटर रिटेंशन प्रॉपर्टी ज्यादा होती है और वो ब्लड में पानी की मात्रा बढ़ाकर नसों में प्रेशर बढ़ाता है और इसको कहते हैं हाई ब्लड प्रेशर। अब खाने में अगर sendha namak का इस्तेमाल किया जाए तो इससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल्ड रहता है क्योंकि इसमें पोटेशियम होता है, इससे ब्लड वेसल्स और नर्व्स में ज्यादा प्रेशर नहीं पड़ता और हाइपरटेंशन या हाई ब्लड प्रेशर की समस्या कम होती है। नेक्स्ट, थ्रोट रिलेटेड इश्यूज में ये काफी ज्यादा बेनिफिशियल होता है और अमेरिकन कैंसर सोसाइटी के मुताबिक अगर आपको गले से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम रहती है, सोर थ्रोट है, गले में दर्द है, सूखी खांसी है, गले में सेंसेशन है या किसी भी तरह का इन्फेक्शन है, कोई परेशानी है, तो आपको sendha namak का इस्तेमाल करना चाहिए। कैसे? आप आधा चम्मच sendha namak को लीजिए, पानी गर्म कीजिए, उस गुनगुने पानी में आप sendha namak को डाल लो, उससे अच्छे से गार्गल करो, गरारे करो, इससे गले से जुड़े हुए इन्फेक्शंस बहुत जल्दी कम होते हैं। और कोविड में तो मैंने बहुत लोगों को ये प्रैक्टिस करते हुए देखा है जिससे बहुत बेनिफिशियल रिजल्ट्स उन लोगों को मिले हैं। ये जो sendha namak है ना, ये एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज से पैक्ड है। ये बॉडी में प्रेजेंट टॉक्सिक मिनरल्स को डिस्पोज और फ्लश आउट कर देता है। और आज के लाइफस्टाइल में जो सबसे ज्यादा प्रेवलेंट और कॉमन हेल्थ प्रॉब्लम है वो है कॉन्स्टिपेशन। इम्बैलेंस लाइफस्टाइल और अनहेल्दी फूड के इंटेक से ये समस्या बच्चों से लेकर के बड़ों तक हर एक में आज पाई जा रही है।
तो sendha namak के इस्तेमाल से ये प्रॉब्लम भी क्योर होती है, क्योंकि इससे वाटर रिटेंशन कंपेरेटिवली कम होता है, जिससे कि बाउल का मूवमेंट ईजी हो जाता है। अच्छा, sendha namak अगर हम लेते हैं तो जो मसल क्रैम्प्स की समस्या है, यानी अगर आपकी मांसपेशियों में दर्द बना रहता है, खिंचाव होता है, तो इसके लिए भी आप sendha namak का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि जो rock salt है इसमें इलेक्ट्रोलाइट्स प्रेजेंट होते हैं, इसलिए मसल क्रैम्प्स में काफी आराम देता है। अर्थराइटिस, ऑस्टियोपोरोसिस, गठिया का दर्द या बाकी बोन्स की प्रॉब्लम में भी rock salt के फेवर, फेवरेबल आउटकम्स देखे जाते हैं। अब समझो, ये सबसे जरूरी है समझना कि हमको क्या करना है, सोल्यूशन क्या है। सबसे पहले तो आप ये देखो कि आयोडीन हमारे लिए जरूरी है। अगर आपको लगता है कि आप फल, सब्जियां, डेयरी या ये सब नहीं लेते और आपको आयोडीन नहीं मिल रहा, कहीं माइंड में डाउट है, तो आप देखो, मैंने इस वीडियो में भी बताया था कि पांच ग्राम namak हमारे लिए सफिशिएंट है सोडियम लेने के लिए भी और आयोडीन लेने के लिए भी। लेकिन अगर आप बाहर का पैकेज्ड फूड खाते हैं, तला मला खाते हैं, टिक्की, समोसे, गोलगप्पे, चाट पापड़ी, ये सब कुछ खाते हैं, बर्गर, पिज्जा या पैकेज्ड फूड, चिप्स या सॉस बाजार से लेकर के आते हैं, टोमेटो केचप, तो ये जितनी भी चीजें हैं इनमें namak है। कौन सा namak? यही वाला White salt. तो ये हमको घर से तो चार पांच ग्राम ही मिलता है, लेकिन घर के बाहर से जो इंडियंस का namak का इंटेक है वो पंद्रह से पैंतीस ग्राम तक भी हो चुका है। तो आप समझो कि अगर आप बाहर का कुछ भी हल्का फुल्का नमकीन वाली जो चीजें बताई अगर आप लेते हो तो आपको आयोडीन प्रॉपर मिल रहा है, और अगर आप थोड़ा बहुत फ्रूट लेते हो तो ठीक मिल रहा है। तो घर में कंप्लीटली अपने White salt को sendha namak से रिप्लेस कर दीजिए ताकि वो ज्यादा सोडियम और ज्यादा आयोडीन आपको नुकसान न पहुंचा सके। दूसरा, अगर आप बाहर का कुछ भी नहीं खाते, एक्सेसिव salt इंटेक भी नहीं करते, तो सिर्फ जो White salt है इसको आयोड-, आयोडाई, आयोडीन पूरा लेने के लिए इसको सिर्फ कुकिंग के लिए यूज कीजिए, उससे ज्यादा नहीं। जहां पर भी कुकिंग नहीं है, स्प्रिंकल करना है, ड्रेसिंग करनी है, ऊपर से छिड़कना है, जैसे ड्रिंक्स हो गई, दही हो गया, लस्सी, शिकंजी, फ्रूट सैलेड, जूसेस, वहां पर इसको कंप्लीटली इग्नोर कीजिए, वहां पर sendha namak का ही इस्तेमाल कीजिए। और हाँ, फिर भी अगर आप sendha namak को किसी भी तरह से यूज नहीं करना चाहते तो एक काम जरूर कीजिए, रोज सुबह जो आप गर्म पानी पीते हैं उसमें दो चुटकी, अगर हाई बीपी की प्रॉब्लम नहीं है तो दो चुटकी namak, दो पिंच salt उसमें ऐड कीजिए, उसको पीजिए, मिनरल्स भी मिलेंगे, पेट भी साफ होगा, बहुत सारे इन्फेक्शंस को भी ये क्योर करेगा, क्योंकि ये जो गर्म पानी है वो salt के मिनरल्स को ईजिली पेनिट्रेट भी करवाता है। अब कुछ एक मिस्टेक्स भी हैं जो बहुत ज़्यादा लोग namak को लेकर के कर देते हैं। पहला तो हम एक्सेसिव salt खा रहे हैं, उसके लिए मैंने बार-बार रिकमेंड किया कि ये वीडियो देखिए, आपको एक आंखें खुलेंगी, आपकी इंसाइट मिलेगा कि हम कर क्या रहे हैं अपने साथ। एक ये मिथ भी डेवलप हो जाती है कि ये sendha namak बहुत ज़्यादा हेल्दी है, जितना मर्जी खाओ कोई फर्क नहीं पड़ता। जी हाँ, ये बाकी namak के मुकाबले हेल्दी है, लेकिन कोई भी namak एक्सेस में आपको नहीं खाना है। आयुर्वेद भी बोलता है अत्यंत सर्वत्र वर्जते, अति किसी भी चीज़ की नुकसानदायक है। तो चाहे sendha namak ही क्यों ना हो, बेशक हमें इससे मिनरल्स मिलते हों, लेकिन जितना namak का इंटेक हमें करना है उतना ही हम करें, इसको एक्सेस में यूज हमको नहीं करना है।
इनफैक्ट इसका थोड़ा जो नमकीन टेस्ट है वो बाकी नमक के मुकाबले कम होता है, तो कई लोग इसको ज्यादा डाल लेते हैं, वो भी नुकसानदायक है। थोड़ा नमकीन कम खाने की आदत डालो, ये ज्यादा नमक अच्छा नहीं है, कोई भी हो। तो sendha namak को भी जितनी जरूरत है उतना ही प्रयोग करें। इसका मतलब ये नहीं है कि भर भर के हर जगह पर sendha namak ही डाला जाए। तो इसलिए इस नमक का इस्तेमाल हमें बहुत ही वाइजली करना है। बाकी बच्चों से लेकर के बड़ों तक हर कोई इस नमक को यूज कर सकता है। दूसरा, लोगों को लगता है ये बहुत ज्यादा महंगा हो गया है। हाँ, मैंने उसका रीजन बताया कि इस पर इतनी इंपोर्ट ड्यूटी टैक्सेस लग रहे हैं जिस वजह से ये महंगा है। लेकिन फिर भी आप पूरे महीने में जो एक बर्गर खा लेते हो, दो, दो बर्गर खा लेते हो, ये पूरे महीने डेढ़ महीने का नमक भी उतनी कॉस्ट में नहीं आता, तो कितना महंगा है फिर भी। मुझे कमेंट करके जरूर बताइए क्या आपके घर में sendha namak का इस्तेमाल होता है या नहीं होता। मुझे अच्छा लगेगा, पता चलेगा कि कितने लोग जागरूक हैं, कितने लोग वाकई इन चीज़ों को अच्छा समझकर अपनी ज़िंदगी में फॉलो करते हैं। तो उम्मीद करता हूं आज से आप सही नमक का चुनाव करेंगे और अपनी लाइफस्टाइल में, अपनी डाइट में इसको ज़रूर शामिल करेंगे और लोगों के साथ भी इसको शेयर करेंगे। ऐसे ही बहुत सारे और वीडियोस मैं आपके लिए लेकर के आने वाला हूं और नेक्स्ट वीडियो तो बहुत पावरफुल होने वाला है, जिसमें अमेजिंग एक साइंस मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं, हीलिंग साइंस आपकी जिंदगी के लिए बहुत जरूरी होगी वो। इसलिए अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, ताकि वो वीडियो आपसे मिस ना हो। और हाँ, लास्ट में एक बहुत जरूरी इंफॉर्मेशन, कुछ शरारती तत्व क्या करते हैं, जब हमारे कमेंट सेक्शन में बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, आप बहुत प्यार देते हैं, उसके लिए पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन वो जो कमेंट्स आते हैं उनको रिप्लाई करते हैं और रिप्लाई जिस आईडी से करते हैं उसमें नाम भी मेरा ही लिखा होता है, कुछ एक दो हैशटैग्स और वो लगा करके, और फोटोग्राफ भी मेरी ही लगाई होती है। और वो रिप्लाई करके बोलते हैं कि हमें आपका कमेंट बहुत अच्छा लगा, हम आपको कुछ इनाम देना चाहते हैं। तो वो लोगों को आईफोन्स या लैपटॉप्स या मिलने का बहाना या कुछ भी कह करके लोगों को लालच देते हैं। लोग उस लालच में भी आ जाते हैं और उस लालच में आकर के फिर वो बोलते हैं कि हम आईफोन आपको देना चाहते हैं, मतलब मेरा नाम, मेरी फोटो यूज करके कि मैं आपको देना चाहता हूं, इसलिए आपको वो तो फ्री मिल जाएगा, लेकिन उसकी शिपिंग 2000, 5000, 100, 200, 2700, 1500 इस तरह से आपको डिपॉजिट करने होंगे। अब लोग वो डिपॉजिट भी कर देते हैं, उसके बाद होना तो कुछ नहीं है। हम किसी को ऐसे गिफ्ट्स नहीं बांट रहे हैं, हमसे मिलने का हम कोई भी चार्ज नहीं ले रहे हैं। इनफैक्ट हमारे सिर्फ दो इवेंट्स होते हैं, एक होता है मेंटल डिटॉक्स जो कि बिल्कुल फ्री होता है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक होता है Awaken Your Healing Intelligence जो कि पेड होता है, 3 दिन का इवेंट, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। हमारी कोई भी इंफॉर्मेशन हमारी साइट www.anuragrishi.com पर अवेलेबल है। इसलिए अगर कोई कमेंट करके आपको बोलता है कि आपका बहुत अच्छा कमेंट लगा है, हम आपको इनाम देना चाहते हैं या आपसे मुझसे मिलवाने के पैसे लेना चाहते हैं, तो प्लीज़ इस लालच में मत आइए। हम आपसे किसी भी तरह का कोई पैसे की डिमांड नहीं कर रहे हैं। तो इन सब ये इस तरह के कमेंट से बचें। अगर आपके पास ऐसा आता है तो प्लीज़ उसको रिपोर्ट कीजिए। अगर वो किसी टेलीग्राम चैनल पर, हमारा टेलीग्राम चैनल का कोई लेना देना ही नहीं है, WhatsApp चैनल है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, पिंड कॉमेंट में है। ऐसे रिप्लाई करके कमेंट में हम लोग नहीं दे रहे हैं, तो वहां पर जुड़िए हमारे साथ। ऐसे और वीडियोस मैं आपके लिए लेकर के आता रहूंगा आपकी सेहत को बेहतर करने के लिए, क्योंकि सेहत से अच्छा दोस्त कोई नहीं है।
वक्त पड़ने पर यह सेहत ही काम आती है और सेहत से बड़ी दौलत भी कोई नहीं है, इसलिए इसको संभाल करके रखिए। जो वीडियो मैंने आपको बताया, दो बहुत जरूरी वीडियो, एक तो ये namak एक्सेस हमारे लिए क्या नुकसान कर रहा है, इसको जरूर देखिए। अपनी हार्ट हेल्थ को मेंटेन करके रखना चाहते हैं तो ये वीडियो यहाँ पर आ रहा है, इसको देखिए। और मेरा लेटेस्ट वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आ रहा है। और अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब या हमारे इवेंट को ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे ये दो लिंक्स आपको मिल जाएंगे, जुड़े रहिए।